सबी को मेरी ओसे नमस्कार मैं हूं जैन पतनायक आप सबी का मेरे चैनल में स्वागत है मुझे कई कमेंट्स में आया था कि तबला ट्यूनिंग का भी हमें लेसन दीजिए तो आज मैं वो लेसन आपसे शेर कर रहा हूं तबला बजाना जितना जरूरी है तबला ट्यून करना भी उतना ही जरूरी है तबला जितना अच्छा ट्यून होगा उनके बोलों में मिठास और क्लियरिटी उतनी ही जादा आएगी तो आईए लेसन स्टार्ट करते हैं हर एक तबले में 16 घर होते हैं तो तबला मिलाने के कई तरीके हैं, कई लोग एक एक घर को मिलाते हैं, तो मैं आपसे अपना तरीका शेयर करूँगा, तो तबला मिलाने के लिए पहले आपको जानना जरूरी है, ये गजरा होता है, जिससे तबला पूरा बंदा होता है, ये गजरा है, ये बद्दी है, पंजाब में बद्दी बोलते हैं और ये चाटी है ये मैदान है ये स्याही है तो तबला को ट्यून करने के लिए जितनी बद्दी हम खींचेंगे उतना ही टेंशन आएगा गजरे के उपर गजरा उतना ही मैदान को टाइट करेगा और ट्यूनिंग पिछ अप जाएगी और डिला करना है तो पिछ डाउन जाएगी तो एक तरीका है कि सूर को सुनके सिरफ एक एक घर को आप आगे आगे बढ़ाते जाएं है ना उसको सुनते जाएं और एक एक घर आगे करके एक घर को आपस में मिलाते जाएं तो एक तरीका ये है जो मेरा तरीका है मैं आपसे शे और ये सामने, ये जो दो घर बनते हैं, ये जब मैं इसको ट्यून करूंगा इस वाले चारों को, तो सामने वाले चारों और ट्यून हो जाएंगे, तो मैं सामने वाले घरों को पहले मिलाता हूं, तो चार घरों के जो सामने वाले घर हैं, वो आपस में मिल जाएंगे, तो ब 7th white तो ये B scale पर है तो मैं इसको एक बार उतारता हूँ फिर आपको चड़ाके इसको टून करके दिखाता हूँ ये मैं तबला उतार रहा हूँ तो जब तबला को मिलाना होता है तो सबसे पहले उसके जो गटे होते हैं ये गटे आपको दिख रहें तो ये गटों को हम जितना खिंचेंगे उतना टेंशन पैदा होगा बद्दी में और जितनी बद्दी टाइट होगी उतना ही वो इसको उतना ही ये गजरे को खिंचेगी तो सबसे पहले हमें गट्टे को नीचे की तरफ धकेलना है हतोडी से तो हतोडी जो तबला ट्यून करने वाली हतोडी होती है वो एक तरफ से पतली होती है तो उससे मैं गट्टे को नीचे की तरफ धकेल रहाऊं तो एक-एक करके और सुनते भी रहना है कि सुर को समझना है स सूर के साथ इसका टोन कितना नीचा है कितना उंचा है उसको सुनने की कोशिश करने ही तो यही तबले को मिलाने का सबसे मेजर तरीक है सबसे पहले आपको सूर की समझ होनी चाहिए अगर नहीं समझ तो घर में एक तान पूरा फोन में आजकल सब के पास एप्लिकेशन हैं त उसको ओन करके छोड़ दीजे घर पे तो 24 गंटे वो घर पे साउंड चलता रहे तो ऐसा करने से आपके एक्मोसफेर में एक सूर की समझ पैदा होगी कि आपको पता चलेगा कि यह सूर चल रहा है तो अगर यह वाला तबला इससे कितना नीचा है और मेरे को इसको कितना उ करेगी तो आएए देखते हैं गिट्टे को आप सुनते सुनते चड़ाइए कि कहीं जादा ना चड़ जाए और अगर पूरा चड़ने पे भी तबला का वो साउंड नहीं पहुंच पा रहा है तो गिट्टे चड़ाइए और अगर स्याही को दबा के चेक कीजिए तो अग भी ध्यान दीजिए यह मेरा तरीका है मैं इसको सेंटर से दबा के चेक करता हूं कि यह अभी थोड़ा और टाइट हो सकता है अगर पूरा एकदम पत्थर जैसा हाड हो जाए तो उसके उपर मत चड़ाइए तबला कभी भी फट सकता है तो अब बी पे हम इसे लगाएंग गजरा है और बद्धी है तो कई लोग बद्धी पे भी बजाते हैं थोड़ी मारते हैं उससे बद्धी तूटने का खतरा रहता है तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप गजरे पे हलकी सी चोट मारिए तो वो मैदान को अपने आप टाइट करेगी और ट्यूनिंग उससे अ अशान हो जाएगी तो अब ये नीप है सा पर आ गया ये गर सा पर ही है तो जो मैंने पहला तरीका आपको बताया था कि एक एक हर को ट्यून करने का ओ कि एक एक घर सुने और एक-एक घर को आप ट्यून करते जाएं ऐसे एक-एक घर को ट्यून करते हुए आगे बढ़िए तो दूसरा जो मेरा तरीका है उसमें मैं सामने वाले घरों को सुनता हूँ और ये एक बहुत ही खास बात है आप अपने तबले में भी देखेंगे जब आपका एक घर ट्यून हो जाएगा तो आपको बस उसको एक गिट्टे को एक सही पोजिशन पर लाने की जरूरत है उपर ज़ादा छेड़ने की जरूरत नहीं पड़ती तो ये थोड़ा सा नीचा है अब ये मैंने चड़ाया अब इसके सामने वाला घर अपने आप ट्यून हो गया अब मेरे को इसको पूरा आधा घुमाना है ये घर हम ट्यून कर चुके हैं दोनों अब इसके बीच वाला घर ये थोड़ा चड़ा हुआ है और इसके सामने आईए ये अभी उसके बिल्कुल सामने वाला घर है ये अटोमेटिकली ट्यून हो गया तो ऐसे सिरफ दो बार में आपका तबला ट्यून हो जाएगा तो स्टेज पे ये बहुत हेल्प करता है इसकी प्रैक्टिस कीजिए जब भी तबला आप ट्यून करें तो ये हमेशा याद रखिए कि सामने वाला घर कैसे ट्यून करना है तो आपको इसमें मदद मिलेगी तो एक फाइन ट्यूनिंग के लिए इसके सारे घर चेक कर लीजिए तो डगगा को जादतर लोग ट्यून नहीं करते हैं पर डगगा को भी ट्यून करने का एक तरीका है इसको याँ गापे याँ पापे ट्यून करते हैं तो जैसे ये बी स्केल का है तो इस परकार आपका तबला ट्यून हो जाएगा थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा सुनने पे काम करने की जरूरत है तबला ट्यूनिंग कुछ मुश्किल नहीं है आप कोशिश कीजिए और हाँ इसमें सावधानी की बात ये है कि हथोड़ी हमेशा ध्यान रखना है कि वो आपकी चाटी पर टच ना हो नहीं तो चाटी कट जाएगी और आपका तबला बिकार हो जाएगा उसको नया बनवाना पड़ेगा तो इसका बहुत ध्यान रखिए पहले धीरे से प्रैक्टिस कीजिए धीरे से बहुत ही ध्यान से और एक बात और ध्यान रखनी है गटे को चड़ाते हुए ये हथोड़ी उनके पैर पे भी लग जाती है मेरे साथ भी हुआ था जब मैं चोटा था बिगनर था तो इन सब चीजों को ध्यान रखके आप ट्यूनिंग कीजिए तो होफुली ट्यून बहुत अच्छा होगा और कुछ नहीं होता कोई सवाल होता है तो आप कमेंट्स में मेरे से पूछिए मैं कोशिश करूँगा कि मैं उनका रिपलाई कर सको तो ये थी आज की तबला ट्यूनिंग वाली वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो सस्क्राइब भी कीजिए और लाइक कीजिए और अपने और दोस्तों से शेर कीजिए मैं चाहता हूँ कि जितने भी तबला प्लेयर हैं और संगीत प्रेमी हैं उस सब मेरे से जुड़े मैं सब से बात करना पसंद करूँगा धन्यवाद